हेलो, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Jamia Millia Islamia के course code B zero four BCom honours और बीबीए के एंट्रेंस टेस्ट के सिलेबस के बारे में बात करने जा रहे हैं कि आपको बीकॉम ऑनर्स और बीबीए के एंट्रेंस टेस्ट के सिलेबस की प्रिपरेशन कैसे करनी है कि आपका एंट्रेंस टेस्ट जो है फर्स्ट अटेम्प्ट में ही निकल जाए। ये हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। एंट्रेंस टेस्ट के सिलेबस के बारे में बात करने वाले हैं कि एंट्रेंस टेस्ट के सिलेबस में क्या-क्या टॉपिक्स, कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और एंट्रेंस क्वेश्चन पेपर के बारे में बात करने वाले हैं, बुक कौन सी आपको परचेज करनी है, ये सब हम इसमें एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। तो आपके सारे डाउट्स बीकॉम ऑनर्स बीबीए के एंट्रेंस टेस्ट को लेकर आपके सारे डाउट इसी वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। और आप बीकॉम ऑनर्स बीबीए के एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, सारा कंटेंट इस चैनल पे अपलोड है। और आप ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यू क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आपको चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, General Awareness Funda, तो ये आप यूट्यूब से भी सर्च कर सकते हैं, बाकी मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। General Awareness Funda question paper सारे आपको इसी चैनल पे मिल जाएंगे और जामिया से रिलेटेड भी कंटेंट सारा आपको इसी चैनल पे मिल जाएगा। और बाकी आप एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो मैंने आपको चैनल का नाम बता दिया। अब बात आती है बीकॉम ऑनर्स बीबीए के एंट्रेंस टेस्ट के सिलेबस के बारे में। सबसे पहले इसके बारे में आपको कुछ चीज़ें जाननी ज़रूरी है। पहले जो होता था ट्वेंटी ट्वेंटी तक के ट्वेंटी ट्वेंटी तक के जो है बीकॉम ऑनर्स बीबीए और बीए ऑनर्स इकोनॉमिक्स का एंट्रेंस क्वेश्चन पेपर सेम होता था। लेकिन ट्वेंटी ट्वेंटी वन से क्या हुआ है, बीकॉम ऑनर्स और बीबीए का एक एंट्रेंस क्वेश्चन पेपर है और बीए ऑनर्स इकोनॉमिक्स का अलग से हो गया है एंट्रेंस टेस्ट का क्वेश्चन पेपर। क्या सिलेबस में कोई चेंजेस हुए हैं? नहीं, सिलेबस में कोई चेंजेस नहीं हुआ है। अब इससे फ़र्क क्या पड़ा है एंट्रेंस टेस्ट पे, ये भी हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। जो कि बच्चों को डाउट हुआ था कि बीकॉम ऑनर्स और जो बीबीए का एंट्रेंस टेस्ट का जो क्वेश्चन पेपर है इस बार डिफरेंट क्यों था, ये हम इस वीडियो में भी बात करने वाले हैं। और जैसे कि मैंने इससे पहले भी एक अपडेट दिया था कि बीकॉम ऑनर्स बीबीए के जो एंट्रेंस क्वेश्चन पेपर में कुछ चेंजेस आपको देखने को मिलने वाले हैं, वैसे ही चेंजेस एग्जाम में देखने को मिले भी थे। अब चलिए बात करते हैं, ये तो रहा हमारा बीकॉम ऑनर्स बीबीए। चलिए पहले देख लेते हैं एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस क्या है। अब एंट्रेंस टेस्ट के सिलेबस में जो आपसे क्वेश्चन पूछे जाने हैं वो पूछे जाने हैं एमसीक्यू क्वेश्चन। कैसे क्वेश्चन पूछे जाने हैं? एमसीक्यू क्वेश्चन। हंड्रेड एमसीक्यू क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाने हैं। इस एंट्रेंस टेस्ट में आपको ध्यान रखना है कि कोई इंटरव्यू नहीं है। पासिंग मार्क्स मिनिमम आपके फिफ्टीन परसेंट मार्क्स आने चाहिए, तब आप एलिजिबल होते हैं मेरिट लिस्ट के लिए। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ये एक मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपके पंद्रह मार्क्स आ गए हंड्रेड में से तो आप एलिजिबल हो गए, नहीं, आप सिर्फ मेरिट लिस्ट के लिए एलिजिबल हो गए, बाकी डिपेंड करता है कट ऑफ पे। और नेगेटिव मार्किंग है क्या एंट्रेंस टेस्ट में? बिल्कुल यस, नेगेटिव मार्किंग है। कितनी है? One fourth point two five.
ये तो बात हो गई सिलेबस के बारे में, एंट्रेंस टेस्ट के जो है स्ट्रक्चर के बारे में समरी बता दी हमने। अब चलिए बात करते हैं सिलेबस क्या है। यहाँ पर सिलेबस दे रखा है, लैंग्वेज स्किल्स इंग्लिश 20 मार्क्स की है, जनरल अवेयरनेस 40 मार्क्स की है, रीजनिंग 20 मार्क्स की है और न्यूमेरिकल एबिलिटी 20 मार्क्स की है। और टोटल जो क्वेश्चंस है वो है 100 एमसीक्यू क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। अब देखिए लैंग्वेज स्किल्स के लिए, लैंग्वेज स्किल्स के लिए आप कोई भी एक बुक ले सकते हैं, चाहे आप ल्यूसेंट की बुक ले लीजिए, चाहे आप अरिहंत की बुक ले लीजिए। लैंग्वेज स्किल्स इंग्लिश के लिए आप कोई भी बुक ले लीजिए। पर अगर बेस्ट पार्ट बताएं तो आपको बेस्ट पार्ट के लिए क्या करना है, आपको कोई भी एक बुक एसएससी की ले लीजिएगा इंग्लिश की। अगर आप उस लेवल के इंग्लिश के क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आप ईजिली जो है लैंग्वेज स्किल वाला पार्ट कवर कर जाएंगे। पर ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि लैंग्वेज स्किल्स के लिए ऐसा नहीं है कि कोई भी बुक परफेक्ट हो। परफेक्ट कोई बुक नहीं होती, क्योंकि क्वेश्चंस आप देखेंगे हर बार आपको अलग देखने को मिलने वाले। पर हाँ, प्रैक्टिस के लिए आप देख सकते हैं, तो प्रैक्टिस के लिए आप कोई एक बुक परचेज़ कर सकते हैं। मैंने आपको 3 बुक बता दी, इसमें से आप कोई से भी एक परचेज़ कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि यहाँ आपको प्रैक्टिस करना है। बात आती है जनरल अवेयरनेस। अब जनरल अवेयरनेस के लिए आपको ध्यान रखना है सिर्फ और सिर्फ एक ही बुक पे सबसे ज़्यादा ल्यूसेंट। अरिहंत भी आप ले सकते हैं, पर बेस्ट रहेगा आप ल्यूसेंट की बुक परचेज़ कीजिए। अब इसका आपको फ़ायदा क्या होगा, आपकी जनरल अवेयरनेस की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से हो जाएगी। अगर आप ल्यूसेंट को पूरा कवर कर जाएंगे तो यानी समझ लीजिए आपका जनरल अवेयरनेस का पोर्शन बहुत अच्छे से कवर हो गया। रीजनिंग के लिए रीजनिंग के लिए सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना है, पास्ट ईयर के क्वेश्चन कर लीजिए, सफिशिएंट है। और जिस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए हैं पास्ट ईयर में, उस टॉपिक्स के 10-10 5-5 क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लीजिए, बस इतना सफिशिएंट है आपके एंट्रेंस टेस्ट निकालने के लिए। और फिर भी आप अगर रीजनिंग की और प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, रीजनिंग की बुक परचेज कर सकते हैं आर एस अग्रवाल जी की, ठीक है। अब न्यूमेरिकल एबिलिटी के लिए भी आप जो है पास्ट ईयर के क्वेश्चन हर टॉपिक वाइज कर जाइए। सेवन्थ एट्थ की जो है मैथ्स की बुक से आप वहाँ से भी क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्योंकि उसी टाइप्स का मतलब सिक्स टू एट तक के ही मैथ्स का बेसिक पार्ट उसमें रहता है, एग्जाम में पूछा जाता है। और न्यूमेरिकल एबिलिटी के लिए आपको बुक परचेस करनी है तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड्स की आप आर एस अग्रवाल जी की बुक परचेस कर सकते हैं। ये चीज़ तो आपको करनी है, ये तो इतनी चीज़ें बात हो गई। अब ये चीज़ आप और एक आपको उसके बाद आपको क्या करना है, एक बुक इसमें से आपको शफीक गाइड और कॉन्सेप्टम में से आपको एक बुक इनमें से परचेज़ कर लेनी चाहिए। चाहे आप शफीक गाइड परचेज़ कर ले या फिर कॉन्सेप्टम परचेज़ कर ले। सबसे ज़रूरी चीज़ आप ये मत करिएगा कि आपने शफीक गाइड और कॉन्सेप्टम परचेज़ कर ली और उसके अलावा आपने कुछ नहीं पढ़ा, ये गलती बिल्कुल नहीं करनी।
एक बुक पे आपको डिपेंड नहीं होना, आपको एक ल्यूसेंट की बुक आपको बहुत अच्छे से पढ़नी है, न्यूमेरिकल एबिलिटी, रीजनिंग आपको इसको भी बहुत अच्छे से पढ़ना है, और शफीक गाइड और कॉन्सेप्टम में से आपको एक ज़रूर परचेज़ करनी है। दोनों बुक आप परचेज़ करना चाहें दोनों बुक आप परचेज़ कर सकते हैं। आप ये मत कीजिएगा कि एक बुक से आपके Entrance Test की प्रिपरेशन हो जाएगी, तो बिल्कुल आप गलत हैं। यहाँ पे आपको एक Entrance Test की प्रिपरेशन करने के लिए आपको कई बुक का रेफरेंस लेना पड़ता है, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। साथ साथ आपको नोट्स भी बनाने हैं। अब बात कर लेते हैं जो 2021 के पेपर में चेंजेस आए हैं। अब यहाँ पर जो क्वेश्चंस अगर हम बात करें, अब डाउट आया कि जनरल अवेयरनेस से तो सर क्वेश्चंस हैं नहीं, जनरल अवेयरनेस से रिलेटेड तो क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे ही नहीं गए हैं। अब ऐसा नहीं है जनरल अवेयरनेस से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में पूछे नहीं गए, पूछे गए हैं लेकिन क्वेश्चंस कम पूछे गए हैं। लेकिन अब क्वेश्चंस कहाँ से पूछे गए हैं ये, जब जनरल अवेयरनेस में क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस से बाकी पार्ट तो आपको पता है वो तो पूछा गया है, उसमें तो कोई डाउट नहीं है। लेकिन डाउट कहाँ आया, डाउट आया यहाँ पर ही जनरल अवेयरनेस के 40 मार्क्स वाले में। तो इसमें भी कुछ चेंजेस नहीं किए गए। इसमें चेंजेस क्या किए गए, इसमें क्वेश्चंस आपसे पूछ लिए गए जो आप इलेवेंथ ट्वेल्थ में पढ़ते हैं, जो आप इलेवेंथ ट्वेल्थ में आपने जो है अपने बुक्स में पढ़ा था। जैसे बिजनेस स्टडीज़ में आपने जो पढ़ा था, इकोनॉमिक्स में आपने जो पढ़ा था, अकाउंट्स में आपने जो पढ़ा था, यानी जो कॉन्सेप्ट पूछे गए वो पूछे गए इलेवेंथ ट्वेल्थ के। ऐसा नहीं है कि एकदम बिल्कुल अलग आ गए थे। अब इसी वजह से यही रीज़न था कि बीकॉम ऑनर्स बीबीए का एक Entrance Test और बीए ऑनर्स इकोनॉमिक्स का अलग Entrance Test किया गया। तो यही रीज़न है इसमें कॉमर्स से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए। ऐसा नहीं है कि एकदम अलग से क्वेश्चंस आ गए हैं एग्जाम में। इसमें basics accounting terms, basics business terms, basic economics terms, basic चीज़ें इसमें जो है पूछी गई थी, कुछ अलग से नहीं पूछा गया था। तो अगर इसके लिए आपको कोई चीज़ प्रैक्टिस करना चाहें तो आप इलेवन ट्वेल्थ की जो है कॉमर्स की बुक एक बार जो है ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू क्वेश्चन थोड़ा सा उसको रिवाइज कर लीजिएगा। अब आप बीकॉम ऑनर्स का कोर्स भर रहे हैं, बीबीए का भर रहे हैं, तो ज़्यादातर चांसेस है कि आपके पास कॉमर्स रही होगी, तो आपको तो कुछ प्रैक्टिस की ज़रूरत नहीं है, आप तो ईजिली उस टाइप के क्वेश्चंस को कर पाएंगे। अब बात आती है कि अगर आप आर्ट्स स्ट्रीम से हैं या फिर साइंस स्ट्रीम से है तो यस आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको बेसिक टर्म्स के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेना है। देखिए ऐसा कुछ नहीं है कि 2022 में भी इस तरीके का पेपर आ जाएगा, पर यस आपको उसके लिए प्रिपेयर रहना है कि कहीं 2021 के अकॉर्डिंग पेपर आ गया। पेपर अगर हम बात करें 2021 का, आसान था, पेपर मुश्किल नहीं था। बस मुश्किल क्या था कि जो बच्चे आर्ट्स स्ट्रीम से थे और साइंस स्ट्रीम से थे, अब उनको कुछ क्वेश्चन समझ नहीं आए। बाकी क्वेश्चंस में तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी। अगर हम बात करें लैंग्वेज स्किल्स ओके पार्ट था, रीजनिंग ओके पार्ट था, न्यूमेरिकल एबिलिटी ओके पार्ट था, पर ओके पार्ट क्या नहीं था, वो था जनरल अवेयरनेस। अब जनरल अवेयरनेस में जनरल अवेयरनेस कम पूछ के उसके बदले इलेवन ट्वेल्थ के कॉन्सेप्ट पूछ लिए। तो उसके लिए आपको जस्ट क्या करना है, बेसिक्स रीड कर लेने हैं ताकि आप लोगों को आइडिया रहे कि करना क्या है। ठीक है, मैंने आपको ये सारा आइडिया दे दिया, सिलेबस के बारे में मैंने आपको बता दिया। अब चलिए बात करते हैं प्रिपरेशन स्टार्ट आपको कैसे करनी है। प्रिपरेशन स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले आपको एंट्रेंस क्वेश्चन पेपर करने हैं। चैनल पे अपलोड है 2016 से लेकर 2021 तक के, तो आपको सारे पेपर कवर करने हैं। सबसे पहला काम तो आपको ये करना है अपने कोर्स के, बाकी कोर्स के भी आपको एंट्रेंस क्वेश्चन पेपर करने हैं, पर सबसे पहले आपको अपने कोर्स के कवर करने हैं। जब आप अपने कोर्स के क्वेश्चन पेपर कर लें उसके बाद आपको क्या करना है, एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस। सिलेबस आपने देख लिया, अब सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है, क्योंकि देखिए सबसे ज़रूरी क्या चीज़ होती है, सिलेबस तो आपको पता है, पढ़ना क्या है ये आपको पता है, क्या नहीं पढ़ना ये पता होना चाहिए। और आप जो प्रिपरेशन करने चाह रहे हैं आप अपना पहले लेवल चेक कीजिए। क्वेश्चन पेपर आप कर लेंगे, उससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि हाँ आपका लेवल क्या है, आपका एरिया कौन सा वीक है। अगर हम बात करें लैंग्वेज के लिए एरिया वीक है तो आपको उस पर वर्क करना है, जनरल अवेयरनेस वीक है तो उस पर रीजनिंग, मैथमेटिक्स, इसी हिसाब से आपको ये चीज़ पहले आइडेंटिफाई करना है, अपना एरिया कि वीक क्या है। थर्ड, टाइम टेबल बनाना है। डेली बेसिस पे आपको स्टडी करना है, ऐसा नहीं है कि आपने आज करा दो दिन नहीं करी, ये भी गलती नहीं करनी। तो डेली बेसिस पे आपको स्टडी करनी है टाइम टेबल बना के, ये काम करना है। उसके बाद फोर्थ, आपको जितना पढ़ते जाएं साथ साथ नोट्स बनाते जाएं, जितना भी आपने पढ़ा साथ साथ नोट्स बनाते जाएं। ये सारी चीज़ें आपको जो है एंट्रेंस टेस्ट के लिए करनी है। उसके बाद जब आप सारी चीज़ें कर लें उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको अदर कोर्स के एंट्रेंस क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने हैं। जैसे बीए पॉलिटिकल साइंस के, बीए इकोनॉमिक्स का 2021 का आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। बीए हिस्ट्री का भी आप चेक कर सकते हैं। हाँ, बीए हिस्ट्री का आपको ज़्यादा नहीं देखना है, क्यों नहीं देखना है, क्योंकि बीए ऑनर्स हिस्ट्री में आपको हिस्ट्री का टॉपिक ज़्यादा देखने को मिलेंगे, हिस्ट्री से रिलेटेड सारे टॉपिक के क्वेश्चन आपको वहाँ देखने को मिलने वाले हैं। पर आप सोशियोलॉजी का पेपर कर सकते हैं, पॉलिटिकल साइंस का पेपर कर सकते हैं। तो ये चीज़ें आपको करनी है। और बाकी चैनल पे जो जो पेपर अपलोड है तो वो आप देख सकते हैं। जितना ज़्यादा आप एमसीक्यू प्रैक्टिस करेंगे उतना आपके लिए सबसे अच्छा होगा। अब इसके अलावा आपको बीबीए बीकॉम ऑनर्स से रिलेटेड डाउट आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.